किड़ा काम करने का, कीड़ा एक रेवल्यूशन लाने का. हम सबने मुबाइल कम्यूनिकेशन में एक रेवल्यूशन देखा है, लैंड लाइन से परसनल मुबाइल्स तक का. वैसा ही एक रेवल्यूशन कम्प्यूटर्स में हमने देखा है, डेक्स्टॉप से परसनल लाप्टॉप्स तक का. और वैसा ही एक revolution हम लेकर के आ रहे है इन दी passenger car segment with PMV, Personal Mobility Vehicles. हम सब everyday use के लिए जो car use करते हैं, वो किसके लिए यूज करते हैं? ओफिस जाने के लिए, बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए, शॉपिंग के लिए और ये सारे काम करने के लिए हम लेकर के निकलते हैं एक five and seven-seater SUV. फंद्रा सो किलो की गाड़ी और बंदा अंदर बैठा होता है सब्तर किलो का एक. इसके कारण बहुत सारे problems होते हैं और इन सारे बड़े problems का एक solution हम लेकर के आ रहे हैं by the name of Easy Your Everyday Car. So, sharks, किया आप तयार है to get a sneak peek of the future of personal mobility? Introducing to you, Easy Your Everyday Car. Wow! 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 Cute! Thank you so much. Vinita will be fit in this. We don't know. So, sharks, Easy Your Everyday Car is India's first two-seater fully electric smart microcar. So, sharks, हमारा vision है कि जैसे SUV, sedan और hatchback एक काटेगरी है, उसी तरीके से PMV भी एक काटेगरी बन कर के आएगी. इसी विजन को पुरा करने के लिए, मैं आपके सामने खड़ा हूँ आज तो रिक्वेस्ट वन क्रोर रूपीज इन एक्षेंज ओफ वन पर्सेंट एक्विटी इन दे कमपनी दे काटेगरी हूँ. जिए शार्क्स, क्या आप हमारे साथ आके एजी को हर भारतिय की दूसरी कार बनाना चाहेंगे? आपके दोस्तों को ऐसा कि आप कुछ रेवलुशनरी करेंगे? पहले वहाँ से शुरू करते हैं. अचली हमेशा से मुझे कुछ नया चीज करने में काफी एक्साइटमेंट होती है. और मैं काफी क्यूरियस हूँ बाइन नेचर. मैं एक एंजिनियर हूँ, उसके बाद मैंने MBA किया और फिर मैंने बैंक में नौकरी की. एवरी डे मैं ओफिस आता था, तकरीबन 10 किलोमेटर का दिस्टन्स था और मुझे तकरीबन 45 मिट से 60 मिनिट लगते थे. और मुझे हमेशा लगता था के जाधातर सारी परसनल कार्स होती है उसमें सिंगल और डबल उक्यूपंसी होती है, तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग एक चोटी कार होनी चाहिए और वो थी नहीं. तो पहले में ऐसे ही सोचा था कि लेट सी हम क्या बना सकते हैं। पहले बिजनेस के बारे में नहीं सोचा था। हमने एक प्रोटोटाइप बनाया, दूसरा बनाया, तीसरा बनाया, और यह ताइम है कुछ, ऑगस्ट दोहजार अटरा अटरा अगा. And that is when I was blessed with a baby girl. In September 2018. Congratulations. I am not making this up. लेकिन मैं जब फर्स ताइम उसे एक दोक्टर के पास ले जा रहा था, तो इस क्लीनिक के आवे पार्किंग नहीं थी. तो मैं उसे एक आटो में ले गया. And जैसे ही मैं उसे आटो में ले गया, तो because of the pollution, she started crying. बहुत जोर से रोने लगी और कफ करने लगी. और उस दिन मुझे लगा के हम अपने बच्चों के लिए कितनी मेहनत करते हैं, best education, best vacation, best toys, but how about best air? तो तभी मैंने decide किया के better future for our children के लिए करना जरूरी है. So that is when we formalized the company in 2018 November. और तब से हमने और भी दो prototypes बनाए, और यह हमारा six prototype है. पर ऐसे कैसे होता है कि आप बैंक में काम करते करते, आपको आटो में जाते वेक आइडिया आ गया और दो साल में आपने गाड़ी बना दी. मतलब? दो साल नहीं, छे साल लगया मुझे मुझे, overall. So from the concept मुझे जो आया था, वो 2016 में आया था. तब से लेकर के मैंने बहुत सारी चीज़े खुद से सीखी, बहुत सारे गराज़े विजिट किये, बहुत सारी चीज़े खुली गाड़िया खुली अंदर देखा क्या है? आपका इसमें कोई खुद का R&D, खुद का innovation, खुद का technology है, like bigger companies, जो करोड़ो R&D में इन्वेस्ट करते हैं, और is this just assembled from parts all over the globe? करोड़ो का investment तो तब होगा जब आप हमको investment देंगे. अरे बहुत, एक करोड से आपका क्या होगा? एक करोड जो है, actually, is a small part of a bigger fund raise that we are looking for. गाड़ी कैसे बना दिया रहा आपने, कोई team में होगा, कोई co-founder होगा, R&D होगा, में किसने बनाया ये design? Sir, it has been multiple people across the last five years. And we also take help from outside vendors, जो typically, बाकी OEMS भी करते हैं. तो उन सब का help लेकर के team, जो हमारी चोटी से, उसके साथ में मिलकर के हमने ये काम किया है. ये design आपकी team का है या आपके vendors का है? ने, design हमारा है, sir. और आपकी team में second core team member कौन है आपके इलावा? नामदेव करके है उनका नाम, नामदेव जाड़कर जी, जिनके पास तक्रीबन 25 साल के experience है in vehicle building. और इसकी certification आपने करा लिया है सारी? ने, certifications जो है वो बाकी है, इसका engineering का काम अभी चल रहा है, प्रोड़क्शन के लिए जो certification है वो पहले हमको लाना पड़ेगा. दाद देनी बड़ेगी, काफी bold काम है. आप यह बताएए इसमें features क्या-क्या है, जो comparable है और जो differentiated है. अप से चलती है गाड़ी? Yes. Can you see the lights? So, just for example, आपने अपनी गाड़ी पार्क करी, और आगे अंदेरा है, तो maybe you can just switch on the headlights from your app. Oh, nice! Nice! और यह टेक आपने बनाया है? Yes, यह सारा हमारा खुटका बनाया हुआ है. Nice. इसका software? Software सब कुछ हमने लिखा हुआ. और IoT? सब कुछ, everything. Okay, very good. Very cute. समझे, आपने अपनी गाड़ी को किसी पार्किंग लॉट में पार्क किया है, आपको याद नहीं है कि गाड़ी आपने कहां पर पार्क करी है. तो आप रिमोटली इसका हॉन बजा सकते हो. काफी कूल है. Cute है. इनकेस आपने गाड़ी पार्क करी है और लेफ्ट में कोई बहुत टाइट पार्किंग करके चला गया, राइट में भी कोई बहुत टाइट पार्किंग करके चला गया, तो आप अपनी गाड़ी को बाहर से ही कंट्रोल कर सकते हैं. वाव. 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 वहाई साह। यह बहुत अच्छा फीचर है अब मैं आकर बैठ जाओ इसमें आज हो अनुबम कोई इनकी फोटो लोग गोदी में जो बैठे है अमर प्रेम यह हमारा इंस्रुमेंट क्लस्टर है यह हमारा इंफोटेन्मेंट सिस्टम है जब कभी भी आप हॉन मारोगे तो यहाँ पर उक काउंटर आता है यह य। कि कोई ध्रायव कर रहा हो गथ है तो उसे लगता है कि हॉन टो इसमें क्या हो गया ऑर यहाँ पर जब आप को नमबह बताएगा कि आपने कितने हॉन मारे तो आप थोड़ा सा conscious हो जाओगे कि आप हौन जादा नहीं माओगे और अभी हम बहुत बस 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 कल पे पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि काफी चीज अच्छी हैं माना नया कॉंसेप्ट है इसलिए थोड़े से क्यूरियस है हम लोग पर एक आपने वह हौन के लिए हाट का फीचर लगाया है ताहितीं कि यह बहुत अच्छा इनोवेटिव फीचर है वह लगता है रेगुलर कार्ज में भी होना चाहिए ताकि थोड़ा सा हौंकिंग का मोग दूसरा पीछे की सीट पे आपने काफी जगे दिये काफी revolutionary भी लग रहा है आप फोन से गाड़ी आगे पीछे कर रहे हो और अंदर भी देखा थोड़ा आपने innovation किया है आपने एक चीज बोली थी कि यह मैं बनाना चाहता हूँ सब के लिए दूसरी कार Correct दूसरी क्यों यह तो पहली भी हो सकती है एक typical जो Indian household है उसमें car जो होती है family oriented चीज होती है तो जब कभी भी वो गाड़ी खरीदेगा first car में वो four seater और five seater की उसको expectation होगी तो यह जो है वो two seater है अगर उसने एक इससे बड़ी गाड़ी खरीद ली तो वो आपने जाके छोटी काड़ी में खरीदेगा क्यों? Just an example, I mean shaving के लिए हम axe नहीं यूज करते हैं हम blade यूज करते हैं क्यों? It is for the right purpose तो उसी तरीके से अगर आपको 15 km सी ट्रावल करना है और आप पूरे दिन में अकेले ही ट्रावल करने वाले हो तो उस केस में आपको 5-seater SUV ले जाकर के ट्राविक में फसना doesn't make sense कल पेत एक question है क्या आपने सुना है के EV में quadricycle का concept आ रहा है यह quadricycle ही है You should have mentioned that and I'm telling you why Sure Vinita's first word was cute Right आपने सुना है na Q-U-T-E नाम के बहुत popular quadricycle है तो quadricycle और कार में क्या फरक है उनके regulations में क्या फरक है अभी Q-U-T is getting launched in electric vehicle form उसमें और आप में क्या फरक है So typically, कोई भी गाड़ी जब रास्ते पर उतरती है तो उसका एक type approval होता है Quadricycle is L7 technically और जो regular cars होती है वो M1 category कहलाती है Correct M1 category में speed का कोई restriction नहीं होता है जबके L7 category में speed restriction होता है About 70 km per hour की उसकी top speed होती है उसमें weight restriction होता है कि 450 kg से जाधा जाने सकते Plus the battery pack का weight And उसमें power का भी restriction होता है कि 15 kilowatt से हम जाधा नहीं जा सकते है Q-U-T को भी अगर आप study करेंगे तो you'll realize that it's very claustrophobic इसमें आपको ऐसा feel नहीं होगा और price कितना है इसका? इसका starting price जो होगा वो तकरीबन 4 lakh से शुरू होगा यह क्या बात करेंगा 4 lakhs? Jesus Christ में पाद 4 lakh रुपे हो हम मैं यह क्यों खरी दूँ यह सर आठाने में चलेगी 50 पैसा पर किलोमेटर कोई भी electric car इतने में ही चलेगी न slightly higher, so bigger size car जो है वो एक रुपे में चलेगी but the difference is not much safety wise तो यह compromise लग रही है मुझे बहुत छोटी सी पतली सी इसमें तो safety कम लग रही है मेरको नॉर्मल कार से how many airbags? सीधा यह बता दीजे how many airbags? सीधा यह बता दीजे additional cost पर हम लगा सकते है वो 5 lakh की हो जाएगी वो जाधा हो जाएगी आपने अंदाजा लगा है कि आपका market size क्या है micro cars को लेके, आज तो zero है अभी तक हमने इसका promotional activities कुछ किया नहीं, we have spent little over maybe one and a half odd lakh rupees and हमको already 1,000 pre-orders जैसा है, जिसका order book size value somewhere around 50 crores होता है Already हमारे पास 25,000 के expression of interest है obviously सारे के सारे convert नहीं होंगे Even before we go into production, which is somewhere around April of next year उसके पहले हमारे पास 10,000 paid pre-orders होंगे इसकी order book size होगी somewhere around 500 crores Kalpith Kalpith, मेरा मानना यह है कि यहां पे आपको definitely a perception का challenge होगा लोग इंडिया में car और perception को बहुत closely link करते हैं तो मुझे नहीं लगता this specific design and model has the potential to become बहुत बड़ा आप इस journey पे अगर इटरेट कते रहे तो I think you will be able to crack something that does. Best of luck to you, I am out for now Thank you so much, thank you Kalpith, मुझे यह लगता यह लगता यह बिकेगी ना यह गाड़ी है ना यह बाइक है चारलाग रुबेगी है मुझे लगता है कहीं पे problem है As a consumer, मुझे यह प्रोड़क्त ही नहीं समझा रहा, तो मैं बिजनस नहीं नहीं for that reason, I am out Thank you, thank you so much So I think you are very early in this and I would again bet on the legacy companies whose balance sheets and R&D are very ahead And for that reason, I am out but wish you the best Thank you so much, ma'am Kalpith, अपकी एज क्या है? 35 years, sir. इतना क्रिचा किया इसकी ओप, कितने पैसे लगे हैं आपकी इसमें? Sir, तकरीबन actual cash would be somewhere around 50 odd lakhs खुद के लगे हुए? खुद के लगे हुए and we have raised some amount of money from some investors also कितना पैसा रेस किया है? Overall, we have raised about 53 lakhs from a few investors पहला हमने रेस किया था October-November 2020 में तभी हमने 10 crores के valuation cap पर funds लिये थे 19 lakhs अच्छा Second time हमने May-June last year में रेस किये थे about 34 lakhs at a valuation cap of 15 crores एक करोड में आपने यहां तक पहुँच गए हो खाली एक करोड रुपे लगा के? टाइम जो है वो ज्यादा लग गया obviously क्योंके मेरे पास बैग्राउंड नहीं था तो मुझे बहुत सारी चीजे सीखनी पड़ी battery के related, manufacturing के related vehicle design के related, कौन से lines बेटर लगता है, कौन से नहीं लगता है so मैं आपको खाली एक चीज़ बता दू यह हमारा 4th iteration है इसके पहले आपने तीन और iterations design किये है एक करोड में आपने 5th iteration है गाड़ी नहीं बनाई थी हमने, designs किये थे which is on sketching kind of a thing very good बहुत अच्छे, इतने पैसे में यहां तक पहुचना कुछ भी नहीं है मतलब कमाल है आपकी हिम्मत और दृरता की तो शाबाशी देनी पड़ेगी कि यहां तक आप पहुच का है और अभी कितना पैसे आपने का एक राउंड हो रहा है तभी आप सौ करोड का वैलियोशिन लेके आयो Overall, we are looking to raise about 10 CR और कितना कमिट होगे? उसमें से हमको 2.5 crores का एक वर्बल कमिट्मेंट मिला है चलो मैंने डेसिशिन मना लिया क्योंकि यह इतना बड़ा काम है इसमें आपको इन्वेस्टर्स भी थोड़े ऐसी लाने चाहिए जिसको इस एरिया का नॉलेज हो Unfortunately, मैं वह नॉलेज नहीं ला पाऊंगा इस एरिया में तो इसलिए मैं आज बाहर हूं बट आप जो कर रहे हैं इसको कंटिनु करिये and I wish you best of luck Thank you so much तेखे, I really enjoyed your journey Okay आप यहां तक कैसे पहुँच कहें, मुझे नहीं सौझ में आ रहा है लेकिन मैं आप पे एक बैट लेना चाहता हूं और इसलिए मैं आपको एक उफर करता हूं Wow यह सिर्फ आपके उपर बैठ है यह गाड़ी के उपर तुम्हें कभी पैसे नहीं लगाँ Okay तो मैं आपको जो उफर करूँगा आपके लास्त रांड रांड वालुएशन पे होगा So I'll give you 60 lakhs at the same valuation और मैं आपको 40 lakh रुपे लोन दूँगा at an interest rate that we can determine और एक condition है आपने कहा है by the end of the year you will have a 500 crore rupee order book उसके बहुत पहले हमारी deal हो जाएगी लेकिन मैं वो ट्रेक्शन देखना चाहता हूं कि आप वहां तक पहुंच रहो Thank you so much for giving out an offer मैं इसके बारे में इसके बारे में एक दो मिनिट सरा सोच के आओ हाँ I think he is on a journey which can become big What he is not understanding is कि aspirational होना बोट दूरी है काल के रा I think the next model आप बनाओ जो aspirational देखे Kalpich ji, welcome back Yes, thank you क्या लगता है अमित्तल जी का offer पसंद आयागी ने? Sir, मित्तल जी तो काफी पसंद है लेकिन offer में थोड़ा सा आप बढ़ा सके तो मेरे लिए काफी help हो जाएगी मैं आपसे request करता हूँ के कम से कम आप 50 crores के valuation को करिये and debt ना दीजे क्योंकि मैं अभी currently debt service कर नहीं पाऊंगा तो आप प्लीज 1 crore का investment with 50 crore valuation consider करिये आपका counter है 1 crore for 2% equity for 2% equity इनका offer था 6 lakh for 4% equity plus 40 lakh debt correct ठीके कल्पित, मैंने पहले भी खा मैं आपके prototype पे offer नहीं कर रहा हूँ यह prototype मुझे नहीं पसंद है I like you और मुझे आप पे पैसे लगाने आपने जो शम्ता आपने पैदा की है पिछले कुछ सालों में मुझे लगता है आगे चलके आप कुछ बढ़ा करें तो मैं एक काम कर सेमता हूँ आपने जो कहा debt हटा दीजिए वो मैं कर दूँगा आपको 1 crore equity दे दूँगा लेकिन मैं पिछले valuation से ज्यादा नहीं बढ़ पाऊंगा क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि इतनी तरक्की हो गई है पिछले round से कि आप उसका चार गुना या दो गुना valuation भी मैं आपको दे सेगा तो आपके पास counter offer है Anupam का 1 crore was 6.67% Deal या no deal? आपने यही जवाब देना है बस So first of all thank you so much everybody and thank you so much sir for your offer लेकिन इस offer को मैं accept नहीं कर पाऊंगा क्योंकि हमें लगता है आपने बहुत महनत की है और उसके लिए अगर कुछ value नहीं मिल रही है तो फिर वो हमारे लिए useful नहीं होगा So I'm sorry but I can't accept this offer कोई बात नहीं कर सकता हूँ आप यहां तक आए और हमारी offer सुनी Thank you so much All the best All the best Kalpith, thanks All the best यहां झाता है